हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं MCB type change over के बारे में। आपने नाम तो सुना ही होगा कि चेंज ओवर, जो पहले चेंज ओवर आते थे वो अलग प्रकार के होते थे, परंतु आजकल कंपनी ने छोटे एमसीबी, जो हमारे घरों में एमसीबी लगाई जाती है, उस टाइप के चेंज ओवर निकाल दिए गए हैं। तो उस तो उसके बारे में हम आपको डिटेल से बताएंगे। तो सबसे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर देना, ताकि हमारी नई जो भी वीडियो आए तो आप तक पहुंच चुके। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं कि मिनी change over switch, जो हमारे पहले वाले change over switch होते हैं, उनकी ज़रूरत कहाँ पे पड़ती है, कहाँ पे प्रयोग किया जाता है। तो हम change over switch का प्रयोग वहाँ पे किया जाता है, जैसे कि एक तो मेन सप्लाई आती है, फिर दूसरी अलग हम जनरेटर वगैरह की जो सप्लाई आती है, उन दोनों को हैंडल करने के लिए, उनको चलाने के लिए हमें change over switch की ज़रूरत पड़ती है। कि मान लो हमें आगे घर में सप्लाई चाहिए तो हमारे पास दो जगह से लाइट आ रही है, जैसे एक तो हमारी मेन सप्लाई होगी, एक जनरेटर होगा। तो हमें एक बार में एक लाइट की ज़रूरत पड़ती है, चाहे हमें जनरेटर की या फिर जो मेन सप्लाई होती है उसकी। तो आगे लोड होता है तो उस पर एक साइड की लाइट जानी चाहिए, दोनों साइड की लाइट जाएंगे तो हमारे फॉल्ट होने का चांस रहता है, डबल बिजली आ जाती है। तो उसके लिए हमें change over switch की ज़रूरत पड़ती है ताकि एक साइड से ही बिजली आगे पहुँचे। तो हम आपको बताता हूँ कि ये किस तरह का होता है change over switch. तो सामने आपको बॉक्स भी दिखाई दे रहा है, ये हमारा मिनी चेंज ओवर का स्विच का बॉक्स है। जो हमारे पास अभी जो change over switch है एमसीबी वाला, वो मेटेलो कंपनी का है। इस मेटेलो कंपनी के बहुत सारे आइटम आते हैं, एमसीबी, आइसोलेटर वगैरह। इनकी जो क्वालिटी होती है अच्छी होती है। गारंटी वारंटी की बात करते हैं तो ये कंपनी गारंटी भी देती है, दो साल की गारंटी देती है, जलने की और ख़राब होने की दोनों गारंटी रहती है। इसके ऊपर लिखा भी हुआ जैसे कि मिनी चेंज ओवर है, डीपी तिरसठ एम्पेयर चेंज ओवर। ये जैसे कि कब बनाया गया था, नौ दो हज़ार अठारह को, रेट सत्रह सौ इकतीस इसका रेट दिया गया है। पर इसके ऊपर डिस्काउंट मिलता है, दुकानदार आपको डिस्काउंट देता है कि चालीस परसेंट पचास परसेंट वो डिस्काउंट मिल जाता है दुकान के ऊपर। ये है, मैंने इसको बॉक्स से बाहर निकाल रखा है। ये हमारा है चेंज ओवर मिनी, जो हम एमसीबी वाला जो चेंज ओवर बोलते हैं। देख रहे हैं आप, ये लुक वाइज भी अच्छा लग रहा है। जो डीपी आता था हमारा, डीपी आइसोलेटर होता है या नॉर्मल डीपी होता है, उसी तरह का ये मिनी चेंज ओवर होता है, दिखने में सेम होता है, कुछ फ़र्क नहीं होता। जो इसके अंदर के पार्ट होते हैं उसका फ़र्क होता है, और जो इसके कनेक्शन होते हैं उनका फ़र्क होता है थोड़ा सा। देख रहे हैं आप, ये दिखाई दे रहा आपको, सेम उसी तरह है जैसे डीपी होता है उसी तरह। इसी तरह से पीछे से लॉक भी किया जाता है और क्वालिटी भी इसकी अच्छी होती है। तो अब हम बात करेंगे कि इसके कनेक्शन के बारे में कि कनेक्शन कहाँ पे कहाँ पे किया जाता है। मेन सप्लाई का कनेक्शन, जनरेटर का कनेक्शन और जो आगे लोड होता है उसका कनेक्शन किस तरह से किया जाता है, तीनों का कनेक्शन करना है और किस तरह से इसको यूज करना है।
तो देख रहे हैं आपको सामने यहाँ पे आपको छः पे स्क्रू दिखाई दे रहे हैं सामने। ये पहले वाले जो स्क्रू है एक और दो, इसमें तो आप मेन सप्लाई का यूज करते हैं। और मेन सप्लाई स्क्रू खोलने के बाद में नीचे पॉइंट दिए गए, यहाँ पे आप अपनी वायर लगा सकते हैं, तार आराम से लगा सकते हैं और पेच को कस देंगे। दो तार होते हैं जो हमारे पास मेन सप्लाई के। जो नीचे वाले दो स्क्रू हैं, इसके नीचे जगह होती है, वहाँ पे हम जनरेटर के, जो हमारा जनरेटर होता है उसके जो दो तार होते हैं उसको लगाया जाता है और ऊपर से स्क्रू को कस दिया जाता है। तो ये हो गए हमारे पास जो चार जो पॉइंट, जो हमारे पीछे से जो लाइट आनी है उसके एक दो तीन चार जो आपको सामने दिखाई दे रहे हैं। अब हम बात करते हैं लोड की, जो आगे हमें सप्लाई जानी है, जो लोड होता है वो कौन से, जो दो पॉइंट दिखाई दे रहे हैं सामने ऊपर वाले दो स्क्रू, इन दोनों स्क्रू को खोलने के बाद में आगे इसके स्क्रू के नीचे दो तार लगाने की जगह है, आपको ये दिखाई दे रही है सामने, तो वहाँ पे तार लगा देने हैं अपने को। वहाँ पे तार लगाने के बाद में स्क्रू को कस देना है। स्क्रू को कसने के बाद में ये हमारा होगा कनेक्शन। कनेक्शन होने के बाद में आपको स्विच दिखाई दे रहा है, ये हमारा स्विच बीच में है, दिखाई दे रहा है स्विच बीच में। अब हमें एक नंबर वाली जो चलानी है तो हम इसको ऊपर कर देंगे। जो हमारा जो स्विच एमसीबी वाला जो स्विच दिखाई दे रहा है इस तरह का ये स्विच होगा, तो एक लाइन जो हमारी थी फर्स्ट वाली वो ऑन हो चुकी है, जैसे कि ये हमारी मेन सप्लाई। अब हम इसको बीच में कर देते हैं तो ये लाइट ऑफ हो जाती है, जैसे कि हमने बीच में कर दिया। अब हम इसको नीचे कर देंगे तो हमारी जो जनरेटर वाली लाइट थी अब वो आगे जाएगी, जो हमारा जो लोड होगा उसके ऊपर ये जाएगी। तो इस तरह से ये आप इसको, जैसे कि आपको लाइट चाहिए नहीं तो आप इसको बीच में कर देंगे तो ये लाइट ऑफ हो जाती है दोनों तरफ से। ये बहुत ही आसान है, जो नॉर्मली भी हम मिस्त्री की ज़रूरत भी नहीं पड़ती, तो हम आसानी से भी घर पे कर सकते हैं। नॉर्मली बहुत ही आसान है और नॉर्मल जो हमारे पहले वाले जो चेंज ओवर स्विच आते थे उससे बहुत ही अच्छे हैं, जो कि आराम से आप ऊपर ऊपर नीचे कर सकते हैं, जैसे कि नॉर्मल एमसीबी करते थे और नॉर्मल ही हिसाब से आप कनेक्शन कर सकते हैं, आपको कोई भी डर भी नहीं रहता और ख़तरा भी नहीं है ज़्यादा। तो ये रहता है जो हमारा लोड होता है उसके हिसाब से आप चेंज ओवर स्विच ले सकते हैं। जैसे कि हमें बत्तीस एम्पेयर का चेंज ओवर स्विच चाहिए या हमें चौंसठ एम्पेयर का चाहिए, ये जैसे और भी आते हैं जैसे अलग अलग, जैसे चालीस एम्पेयर। तो दोस्तों हमने बात की आज चेंज ओवर स्विच के बारे में कि उसकी क्वालिटी जो होती है वो अच्छी है, जो इसकी गारंटी है वो भी मैंने आपको बता दी, मटेलो कंपनी का है। ये इसकी लिस्ट भी दी गई हुई है, जैसे कि इसके में लिखा होता है कि अलग अलग एमसीबी किस तरह की होती है, उसके किस तरह के डिस्काउंट दिया जाता है, सब कुछ इस पर होता है। दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक करना। इसी तरह से हम नई को नया कोई आइटम आएगा तो हम इसकी वीडियो भी चैनल पर डालते रहते हैं, तो आप चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में आपको बेल आइकन को ज़रूर ऑन करना है। बेल आइकन को ऑन होने के बाद में हमारे जो वीडियो होती है वो आपके पास टाइम पे पहुंच जाती है, ताकि नई भी जो भी आइटम आए तो आप उसको देख लें। तो ओके, थैंक्स दोस्तों।